नमस्कार दोस्तों, हम ramkailash yadav. दोस्तों हमारे लल्लू पंजू टेक्निकल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों हम बात कर रहे हैं हमारा जो गाय है, अगर semen कराने के बाद एक दिन या दो दिन या रोज़ रोज़ गाढ़ा discharge करती है तो गाय गाभिन है या नहीं है। तो दोस्तों आप लोगों के मन में ऐसा अक्सर सवाल आता रहता है, आप लोग हमें बार-बार कमेंट करते रहते हैं दोस्तों। तो हमें ऐसा कई बार देखने को मिला कि सर जी हमें इसके बारे में बताइए कि हमारी गाय है तो semen कराने के बाद भी एक दिन दो दिन या एक दिन गैप करके या वो रोज़ रोज़ गाढ़ा discharge कर रही है, तो सर जी हमारी ये गाय गाभिन होगी या नहीं होगी। तो दोस्तों हमें एक बात आपको और बता देना चाहता हूँ, अगर आपके पास गाय है तो आप 15 से 20 दिन में चेकअप कर सकते हैं कि आपकी गाय गाभिन है या नहीं गाभिन है। इसके लिए दोस्तों आपको हमारे इस वीडियो के लास्ट में, ये वीडियो ख़त्म होगा तभी आपको वीडियो दिख जाएगा, इस ऊपर आप देख पाएंगे तो वहाँ लिखा होगा कि मात्र 15 दिन में अपनी गाय को चेकअप करें। तो अपने घर पर आप चेकअप कर सकते हैं, उस पर जैसे क्लिक करेंगे आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार, प्रकार जो है आप अपने पशु को चेकअप कर सकते हैं। तो बात ये रह-, आ रही है कि हमारी गाय गाभिन होगी या नहीं होगी। तो दोस्तों इसके भी बारे में आपको हम पूरा डिटेल से बता देते हैं। बताने से पहले दोस्तों हम यही कहना चाहूँगा, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा देना। तो दोस्तों इसी बात पर वीडियो को लाइक कर दीजिए। लाइक से दोस्तों हमें क्या है, एक मोटिवेट मिलता है, यानी हमें एक साहस मिलती है कि हमारे जो सब्सक्राइबर हैं हमारे वीडियो को देखते हैं और उन्हें पसंद आता है। तो दोस्तों हम आते हैं अपने मेन टॉपिक्स पर। हम बात कर रहे थे कि हमारी गाय है, गाय को हमने semen karaya, semen कराने के दूसरे दिन या तीसरे दिन या एक दिन गैप करके या रोज़ रोज़ गाढ़ा discharge कर रहे, यानी जो गिरता है पेशाब के रास्ते से वाइट वाइट कलर का, उसे discharge बोलते हैं। तो क्या हमारी गाय गाभिन है या नहीं है? तो दोस्तों आज हम इस बात पर, इस समस्या को आज क्लियर कर देता हूं कि आपकी पशु गाभिन होगी या नहीं होगी या कुछ दिक्कत है। तो दोस्तों इसमें ऐसा देखने को हमें मिला है कि 90% उम्मीद जो होता है, समझ लीजिए कि आपका पशु जो है गाभिन नहीं होगी, उसके बच्चेदानी में इन्फेक्शन हो चुका है या कोई दिक्कत हो चुकी है।
तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, अगर आप semen करा दिए हैं या बछड़े को दिखा दिए हैं अपने गाय को, तो सबसे पहले अगर 15 से 20 दिन हो जाता है तो आप अपने पशु को पहले चेकअप कर सकते हैं घर पे। हमने इस वीडियो के ख़त्म होते ही वो एक वीडियो का लिंक दे दिए हैं, आप उससे साफ-साफ जो है उसमें दो तरीका बताया गया है। पहले तो आप अपने पशु को चेकअप कर लीजिए कि गाभिन है या नहीं है, उससे साफ-साफ आपको पता चल जाएगा। तो दोस्तों अगर ऐसा आता है निकल कर कि आपकी पशु जो है गाभिन नहीं है, तो आपके पशु को समझ लीजिए कि इन्फेक्शन है बच्चेदानी में। फिर आप क्या है, उसे semen डलाने के बजाय, बछड़े के दिखाने के बजाय आपको उन्हें डॉक्टर को दिखाना है आपको। तो अगर आप नहीं दिखा सकते डॉक्टर को तो ठीक है, तो हम इसके विषय पर या इसके बारे में भी हम वीडियो बनाएंगे कि अगर बच्चेदानी में ऐसा इन्फेक्शन है तो हमें किस तरह से करना है, क्या करना है जिससे जो बच्चेदानी की इन्फेक्शन है वो सही हो जाए। तो उस विषय पर दोस्तों हम अपने नेक्स्ट वीडियो में जो है बताएंगे, या हो सकता है दोस्तों हमारे इसी चैनल पर आए या तो दूसरे चैनल पर भी आ सकता है। ये दोस्तों हमारा पहला चैनल है और एक दूसरा चैनल भी है, जो आपको हम वीडियो का लिंक देंगे वो हमारे दूसरे चैनल का है जो pratapgarh blogs के नाम से है। अगर दोस्तों आप इस पे हैं, हमारे चैनल को दोनों को दोस्तों सब्सक्राइब कर रखें, आपको दोनों पर भी जानकारियाँ मिलती रहेगी। तो दोस्तों हम बहुत जल्द ही इसके विषय में वीडियो बनाकर लाएंगे कि इन्फेक्शन हो गया है अगर गाय को बच्चेदानी में, बार-बार semen, उससे आपको ये भी दोस्तों देखने को मिल जाएगा कि आप, आप बार-बार semen कराए होंगे, दो बार तीन बार, या बछड़े को भी दिखाए होंगे, फिर भी वो गाभिन नहीं हुई। तो ऐसे में इन्फेक्शन देखने को मिल सकता है। आप अगर ऐसा हो रहा है तो आप सबसे पहले जो है, जो हम तरीका बताए उस तरीके से चेकअप कर लें। अगर ऐसा नहीं मतलब देखने को मिलता है गाभिन नहीं है, तो आप दोस्तों राह देखिए दो दिन चार दिन, हम आपको वीडियो बनाकर देंगे। आप उस वीडियो के माध्यम से अपने जो गाय है जो आपकी, उसका अच्छी तरह से जो है वो जानकारी लेकर के उसका बीमारी का इलाज कर पाएंगे। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thanks.